तो स्वागत है आप सभी का GyapanAcademy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी व्याकरण के अंतर्गत व्यंजन वर्ण को पढ़ने वाले हैं। व्यंजन वर्ण के कितने टाइप हैं, कितने प्रकार हैं और हर एक टाइप को एकदम डीपली, एकदम विस्तार से समझने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से आप लोगों के एग्जाम में हर साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हिंदी ग्रामर का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है स्वर और व्यंजन, क्योंकि मतलब चार पांच क्वेश्चन तो इसी से देखने को मिल जाते हैं। और ये वीडियो शूट करने से पहले मैं आप लोगों के खुद क्वेश्चन पेपर को देख कर ही आई हूँ, किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्वेश्चन पूछने का तरीका देखिए, व्यंजन वर्ण से क्वेश्चन पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन sanyukt byanjan है, कौन antasth byanjan है, कौन sparsh byanjan है। तो ये हर एक चीज़ आप लोगों को पता रहेगा व्यंजन वर्ण के बारे में, तो आप लोग आंसर दे पाएंगे ना। तो इसीलिए इसके पहले वाले वीडियो में मैं आप लोग को स्वर वर्ण के जितने भी टाइप होते हैं, स्वर वर्ण के जितने भी प्रकार होते हैं, हर एक प्रकार को एकदम डीपली पढ़ा चुकी हूँ। अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। स्वर और व्यंजन किसे कहते हैं मैं फर्स्ट ही वीडियो में बताई थी, और फिर उसके सेकंड वीडियो में स्वर वर्ण के हर एक एक टाइप को बता दी। और आज ये थर्ड वीडियो समझिए कि पार्ट पार्ट थ्री है, जिसमें हम लोग व्यंजन वर्ण के हर एक एक टाइप को एकदम डीपली पढ़ने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसीलिए अंत तक बने रहिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को, और आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को शेयर कर दें। एकदम आप लोग कितना ज़्यादा एक्साइटेड है ये आप लोग शेयर करके दिखा दीजिए, फटाफट शेयर कर दीजिए ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो आपकी वजह से। चलिए स्टार्ट करते हैं। व्यंजन, जैसे कि व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं आप लोगों को बता भी चुकी हूँ। व्यंजन वर्ण उस तरह के वर्ण को कहते हैं जिसके उच्चारण के लिए हमें स्वर वर्ण की मदद लेनी पड़ती है। जैसे कि क, क जब हम लोग बोलते हैं, ये जो लिखा है क, तो इसको बोल रहे हैं तो क में अ आ रहा है, अ एक स्वर वर्ण है, तो हम लोग स्वर वर्ण की सहायता से बोलते हैं व्यंजन वर्ण को। क ख जब हम लोग बोल रहे हैं तो लास्ट में क्या आ रहा है, अ यानी कि स्वर वर्ण आ रहा है। तो व्यंजन वर्ण उसी को तो कहते हैं जिसको हम स्वर वर्ण की मदद से बोलते हैं, ठीक है। तो हम आज के इस वीडियो में समझने वाले हैं व्यंजन वर्ण के प्रकार को। उससे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि व्यंजन वर्ण के संख्या कितनी है। वैसे मैं आप लोगों को बताई भी हूँ, टोटल वर्ण की संख्या बावन, जिसमें से तेरह हो गया स्वर वर्ण, और व्यंजन वर्ण की संख्या कितनी है थर्टी नाइन, ये भी मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, ठीक है। यानी कि टोटल व्यंजन वर्ण कितने हैं थर्टी नाइन, उनतालीस व्यंजन वर्ण है, याद रखना है। अब इसी उनतालीस व्यंजन वर्ण को ना अलग अलग टाइप, अलग अलग प्रकार में बांट दिया गया है, अलग अलग भागों में बांट दिया गया है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं व्यंजन वर्ण के प्रकार को। सबसे पहला जो टाइप है, सबसे पहला प्रकार वो है sparsh byanjan। Sparsh byanjan किसे कहते हैं? Sparsh byanjan के अंतर्गत ना क से लेकर म तक जितने भी वर्ण आते हैं ना व्यंजन वर्ण, उसको रखा जाता है। देखिए क ख ग घ अंग। तो यहाँ पर जो है ना आप ये देख सकते हैं कि ये जो पहला लाइन है, पहला लाइन का स्टार्टिंग में, पहले लाइन के स्टार्टिंग में क्या है, क है, ठीक है, क है ना। तो इसीलिए इस पहले लाइन को कहते हैं क वर्ग, क्योंकि स्टार्टिंग किस चीज़ से हो रहा है, क से हो रहा है, तो पहले लाइन को कहते हैं क वर्ग। उसी तरह दूसरा लाइन क्या है, च छ ज झ ञ, तो यहाँ पर स्टार्टिंग में क्या है, स्टार्टिंग में है च, तो इसीलिए दूसरे लाइन को कहते हैं च वर्ग। ये हो गया क वर्ग, क ख ग घ ङ, ये हो गया क वर्ग। उसी तरह दूसरा लाइन है च छ ज झ ञ, तो यहाँ पर क्या है, दूसरे लाइन के स्टार्टिंग में च है, इसीलिए इसको कहते हैं च वर्ग। उसी तरह इसके स्टार्टिंग में क्या है, ट, ट ठ ड ढ ण, तो यहाँ पर ट, इस लाइन को क्या कहेंगे, ट वर्ग कहेंगे। उसी तरह त थ द ध न, तो स्टार्टिंग में क्या है, त, तो इस लाइन को कहेंगे त वर्ग। उसी तरह प फ ब भ म, तो इस लाइन के स्टार्टिंग में क्या है, प, तो इस लाइन को क्या कहेंगे, प वर्ग। तो ये हो गया क वर्ग, ये हो गया च वर्ग, और ये हो गया ट वर्ग, ये हो गया त वर्ग, और ये हो गया प वर्ग। Sparsh byanjan में टोटल क से लेकर म तक के वर्ण रखे जाते हैं। और सुनिए, अब यहाँ पर आप लोगों के एग्जाम में उच्चारण स्थान से भी क्वेश्चन पूछ देता है कि क का उच्चारण स्थान क्या है, ट का उच्चारण स्थान क्या है, द का उच्चारण स्थान क्या है। उच्चारण स्थान का मतलब होता है वर्ण को जब हम अपने मुंह से बोलते हैं तो मुंह के किस जगह से बोलते हैं, किस स्थान से बोलते हैं, उसी को कहते हैं उच्चारण स्थान। ठीक है, तो वो भी मैं आप लोगों को ट्रिक बताऊंगी, मतलब किस तरह याद रखें, याद रखने का भी ट्रिक बताऊंगी। आप लोग टेंशन फ्री रहिए, हिंदी व्याकरण में आप लोग को अब टेंशन नहीं लेना है। ठीक है, तो Sparsh byanjan आप लोगों को समझ में आ गया। Sparsh byanjan क से लेकर म तक आता है। क्यों इसका Sparsh byanjan नाम रखा गया है? क्योंकि जब क ख ग घ च छ ज ये जितना भी क से लेकर म तक आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग की जब इसको पढ़ेंगे ना तो ज़ुबान जो है ना, आप लोगों के जीभ जो है मुंह के किसी ना किसी भाग से टच यानी कि स्पर्श करेगी, इसी वजह से इसका नाम क्या रख दिया गया, Sparsh byanjan. ठीक है, तो इसमें क से लेकर म तक वर्ण आते हैं, किसमें, Sparsh byanjan में। अब मैं आप लोगों को समझाती हूँ कि क से लेकर म तक के वर्ण को कैसे, मतलब क से लेकर म तक का जो वर्ण है इसका उच्चारण स्थान कैसे याद रखें। क्वेश्चन पूछ देता है कि द का उच्चारण स्थान क्या है, ट ठ का उच्चारण स्थान क्या है। तो उच्चारण स्थान कैसे याद रखें? उच्चारण स्थान जैसा कि मैं आप लोगों को बताई किसे कहते हैं, किसी भी वर्ण को जब हम लोग बोलते हैं तो मुंह के जिस भाग से बोलते हैं, जिस स्थान से बोलते हैं, उसी स्थान को कहते हैं उच्चारण स्थान। ठीक है, तो अब मैं आप लोगों को क से लेकर म तक के वर्ण का उच्चारण स्थान याद रखने का ट्रिक बताती हूँ। एकदम दिल थाम लीजिए और एकदम ध्यान से देखिए और ध्यान से सुनिए और समझिए। ट्रिक क्या है मैं आप लोगों को बताई ना, ये क वर्ग है, क ख ग घ ङ, तो ये क्या है, क वर्ग है। तो सुनिए यहाँ पर ट्रिक क्या है, क से क वर्ग, क से ये क वर्ग है और क से कंठ, क से क वर्ग और क से कंठ, यानी क वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे वो कंठ से बोले जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर मैं लिख भी दे रही हूँ, क से क वर्ग और क से क्या, क से होता है कंठ।
ठीक है, याद रखना है। यानी कि क वर्ग में ये जितने भी वर्ण हैं ये कंठ से बोले जाएंगे। बोलिए क, क जब आप लोग बोलेंगे तो आप लोग को पता चलेगा कि क जब हम लोग बोल रहे हैं तो आवाज़ कहाँ से निकल रही है, कंठ से निकल रही है, कंठ से। क क क आप लोग बोल कर देखिए, खुद से बोलिए, जब मैं बोल रही हूँ आप भी बोलिए क क। तो क, क यानी कि कंठ से निकल रहा है, तो क का उच्चारण स्थान क्या है, कंठ। ख, इसका भी उच्चारण स्थान क्या है, कंठ। ग, इसका भी उच्चारण स्थान है कंठ। घ, बोलिए आप लोग घ घ, पता चलेगा कि हाँ ये आवाज़ जो है ना कंठ से निकल रहा है, तो घ हो गया कंठ, मतलब उच्चारण स्थान कंठ। उसी तरह ग, ठीक है, क्या है, कंठ, उच्चारण स्थान। तो क वर्ग के जितने भी वर्ण हैं, क से ले क ख ग घ ङ, तो ये क्या, इन सभी वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है, कंठ। याद हो गया होगा आई होप। क से क वर्ग और क से कंठ, यानी कि क वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे वो कंठ से बोले जाएंगे, यानी कि उच्चारण स्थान क्या होगा, कंठ होगा। अब आते हैं हम लोग च वर्ग पर। च वर्ग में च छ ज झ यहाँ आता है ना, तो समझिए यहाँ पर इसको कैसे याद रखें। च वर्ग में सबसे पहला वर्ण ही है च, ठीक है, तो च आप लोग बोल कर देखिए, च जब आप लोग च बोलेंगे ना तो आप लोग को पता चलेगा कि जीभ च बोलते समय जीभ जो है ना ऊपर जाकर तालू से सट जा रहा है। च च यानी कि च वर्ग के जितने भी वर्ण हैं वो तालू से बोले जाते हैं। तो याद रखना है च वर्ग के जितने भी वर्ण हैं वो किससे बोले जाते हैं, तालू से बोले जाते हैं, ठीक है, तालू से। सिर्फ स्टार्टिंग का आप लोगों को वर्ण देख लेना है, स्टार्टिंग का वर्ण आप लोगों को बोलकर और देख लेना है कि जीभ कहाँ पर जाकर टच कर रही है। च, जब आप लोग च बोल रहे हैं तो जीभ जो है ना वो जाकर तालू को छू रही है, स्पर्श कर रही है, यानी कि च का उच्चारण स्थान क्या है, तालू, तालू से बोला जा रहा है च च च च च। तो च वर्ग में जितने भी अब वर्ण आएंगे वो तालू से ही बोले जाएंगे, ठीक है। तो च छ ज झ ये आप लोग खुद बोल कर देखिए, छ छ छ, यानी कि जीभ जो है ना जाकर ऊपर तालू से टच कर जा रहा है, स्पर्श कर जा रहा है। उसी तरह ज ज ज, जीभ जो है ऊपर तालू से स्पर्श कर रहा है। तो ये जो दूसरा वर्ग है च वर्ग, ये इसका उच्चारण स्थान क्या है, तालू। उसी तरह अब तीसरा वर्ग ट वर्ग देखिए, सिर्फ आप लोगों को कुछ नहीं करना है, करना यही है, केवल आप लोगों को इतना करना है कि स्टार्टिंग का जो वर्ण है ना उसको आप लोगों को एक बार बोल कर देख लेना है कि जीभ कहाँ पर जाकर टच कर रही है। ट को सबसे पहले आप लोग बोलिए ट ट ट ट, आप लोगों को पता चलेगा कि ट बोलते समय जीभ जो है ना हल्का सा मुड़कर ऊपर सट रहा है, ऊपर टच कर रहा है, स्पर्श कर रहा है, यानी कि ट का जो उच्चारण स्थान है वो मूर्धा है। क्या है, मूर्धा। यानी कि अब इस ट वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे वो मूर्धा से ही बोले जाएंगे, यानी कि उनका उच्चारण स्थान मूर्धा ही होगा। ट वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे वो कहाँ से बोले जाएंगे, तो मूर्धा से बोले जाएंगे, याद रखना है। खत्म। अब आते हैं हम लोग त वर्ग पर। इसमें इसको भी पहचानना आसान है, देखिए बहुत ज़्यादा आसान। मैं अभी आप लोग को क्या बोली, सबसे पहला वर्ण आप लोग उसको बोल कर देखिए, बोल कर देखिए कि जीभ कहाँ स्पर्श कर रहा है, और जहाँ पर भी स्पर्श कर रहा है, मतलब पहले वर्ण का अगर आप लोगों को उच्चारण स्थान पता चल गया तो बाकी उस वर्ग के जितने भी वर्ण होंगे उनका भी उच्चारण स्थान वही होगा। तो त को बोल कर देखिए, त त त, जीभ कहाँ जाकर स्पर्श कर रहा है? जीभ जो है ना वो दांत, दांत में जाकर स्पर्श कर रही है। देखिए त बोलिए आप लोग, त त त, जीभ जो है किसको जाकर टच कर रही है? तो दांत को। हम लोग जब त बोल रहे हैं तो जीभ जाकर दांत को टच कर रही है, यानी कि स्पर्श कर रही है, यानी कि त का जो उच्चारण स्थान है वो है दंत, यानी कि दांत से, दांत की हेल्प से त बोला जा रहा है, त त, जीभ जो है जाकर दांत को टच कर रही है, यानी कि त का उच्चारण स्थान क्या है? दंत, दांत। ठीक है, तो अब इस वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे उनका भी उच्चारण स्थान क्या होगा? दंत ही होगा। तो बस पहले का आप लोगों को पता कर लेना है, पहले वर्ण का पता कर लेना है, और बाकी उसमें जितने भी वर्ण आएंगे उनका उच्चारण स्थान वही होगा। बस इतना ही तो आप लोगों को काम करना है। तो त का पता चल गया कि हाँ त वर्ग, त जो है ना उसको त वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? दंत। तो अब इस त वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे उनका उच्चारण स्थान क्या होगा? दंत। तो यहाँ पर लिख में लिख भी दे रही हूँ मैं, दंत। त वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे इनका उच्चारण स्थान दंत होगा। अब उसी तरह आप लोग इसको भी पहचान लीजिए, प फ ब, प फ ब भ म। तो इस वर्ग में सबसे पहला वर्ण है प। प का आप लोग उच्चारण स्थान पता कर लीजिए बोलकर। उसके बाद से इस वर्ग में जितने भी अक्षर आएंगे, जितने भी वर्ण आएंगे उनका उच्चारण स्थान वही होगा जो प का होगा। तो पता कीजिए प का उच्चारण स्थान क्या है, बोलिए अब प बोलिए, प प। क्या पता चल रहा है कि प बोलते समय हम लोगों का जो होंठ है वो एक दूसरे से टच कर रहा है, यानी कि प का उच्चारण स्थान क्या है? होंठ, ओष्ठ बोला जाता है। ठीक है, तो प का उच्चारण स्थान अगर ओष्ठ है तो इस प वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे उनका भी उच्चारण स्थान क्या होगा? ओष्ठ ही होगा। देखिए फ, फ भी बोलेंगे तो दोनों होंठ जो है ना वो एक दूसरे को स्पर्श करेंगे। उसी तरह ब, भ, म, यानी कि प वर्ग में जितने भी वर्ण आएंगे उनका उच्चारण स्थान क्या होगा? उनका उच्चारण स्थान होगा ओष्ठ। तो लिख भी दे रही हूँ, प वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है? ओष्ठ। I hope आप लोगों को याद हो गया होगा कि क से लेकर म तक के वर्ण का उच्चारण स्थान क्या-क्या होता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आया है तो इसी बात पर लाइक तो बनता है और कमेंट में लिख कर बताइए कि हाँ हमें याद हो गया है क से लेकर म तक। बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा आसान है याद करना उच्चारण स्थान। चलिए अब दूसरे टाइप पर आते हैं, व्यंजन का पहला प्रकार तो देख लिए, व्यंजन वर्ण का दूसरा टाइप देखते हैं। दूसरा प्रकार है antasth byanjan। antasth byanjan में अच्छा एक और बात, क्वेश्चन कभी कभी पूछ देता है कि Sparsh byanjan की संख्या कितनी है, तो आप लोग गिन लीजिए Sparsh byanjan में क से लेकर म तक वर्ण आते हैं तो इनकी संख्या कितनी होंगी, एक दो तीन चार पाँच, पाँच दस पंद्रह बीस पच्चीस, यानी कि Sparsh byanjan में टोटल वर्णों की संख्या पच्चीस है। ठीक है, तो जिस भी ऑप्शन में आप लोग को पच्चीस दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। आगे बढ़ते हैं, समझते हैं antasth byanjan। antasth byanjan में व्यंजन वर्णों की संख्या जो होती है वो चार होती है, य र ल व, याद रखिएगा चार। क्वेश्चन पूछ देता है, बस इससे बाहर आप लोगों के एग्जाम में कुछ पूछेगा नहीं। antasth byanjan में और क्या ही पूछ सकता है, ये पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से antasth byanjan कौन है, तो इन चारों में से कोई भी एक अगर आप लोग को ऑप्शन में दिखाई देगा धीरे से टिक कर देना है। या फिर ये पूछ सकता है कि antasth byanjan की संख्या कितनी है, तो संख्या मैं आप लोग को बता ही दी, चार है। उसी तरह आते हैं तीसरा टाइप, व्यंजन वर्ण का जो तीसरा टाइप है वो है ushm byanjan। ushm byanjan में भी चार वर्ण आते हैं, श, ये तलाबे श है, ये, ये है श और ये है नॉर्मल सा, डंटी सा आप कह सकते हैं, और ये है ह, यानी कि इसमें भी वर्णों की संख्या क्या है, चार। तो यहाँ से भी उसी तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन ushm byanjan है, और इन चारों वर्ण में से कोई भी एक दे देगा, धीरे से टिक कर दीजिएगा जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे। या फिर ये पूछ सकता है कि ushm byanjan की संख्या कितनी है, तो चार होगी। उसी तरह है sanyukt byanjan। sanyukt byanjan में भी चार वर्ण है, याद रखना है, छ, त्र, श और ज्ञ। ठीक है, तो sanyukt byanjan याद रखिएगा, ये चार है, छ, त्र, श और ज्ञ। संख्या कितनी, चार। और पांचवा है द्विगुण, द्विगुण व्यंजन, इसकी संख्या दो है, ड और ढ, तो ये याद रखना है। क्वेश्चन पूछ सकता है कि द्विगुण व्यंजन की संख्या कितनी है, दो, और कौन कौन, तो जिस भी ऑप्शन में ड और ढ दोनों में से कोई भी एक दिखाई दे आप लोगों को धीरे से टिक कर देना है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और I hope आप लोग को जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई हूँ समझ में आया होगा। समझ में आया तो कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अभी तक लाइक नहीं किया है तो, और जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर कर दें। आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं, अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों, अपने छोटे बड़े भाई बहन, जितने भी लोग, जितने भी आप लोग के रिश्तेदार हैं, चारों तरफ शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो। और अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।